देखिए ना इस रंग का फैसला पसंद आया ना उस रंग का फैसला पसंद आया था, पास्ट टेंस और प्रेजेंट टेंस। मैं दोनों फैसलों के समय पत्रकार था। अयोध्या पर भी फैसला आपको समझ नहीं आया, पसंद नहीं आ रहा, सौ आरोप लगा रहे हो। और जब शाहबानो पर फैसला आया था तब भी पसंद नहीं आया था। मुझे जियाउर रहमान अंसारी याद है, जिन्होंने लोकसभा में खड़े होकर मंत्री की हैसियत से क्या कहा था सुप्रीम कोर्ट के जजेस के लिए। मैं उन शब्दों को नहीं दोहरा सकता यहां, इतने गंदे शब्द इस्तेमाल किए थे हाउस में। क्या जजेस के पुतले नहीं फूके गए थे हिंदुस्तान के इतिहास में पहली बार शाहबानो के केस में? और सरकार को बाध्य कर दिया था कि अध्यादेश लाइए, सुप्रीम कोर्ट के फैसले को कूड़े में फेंकिए। अभी शायद प्रेमकांत जी कह रहे थे, अगर अयोध्या पर अध्यादेश का मामला होता तो भी आलोचना करने की, समालोचना करने की गुंजाइश थी, क्योंकि अध्यादेश लाना एक पॉलिटिकल निर्णय होता है, पॉलिटिकल लीडरशिप उसको तय करती है। अदालतें चुनाव नहीं लड़ती, अदालतों पर कोई भी लल्लू पंजू खड़ा हो जाएगा और भाषण देने शुरू कर देगा। उसके लिए पार्टियां हैं, उनके कुर्ते खींचो। मेरी चिंता भाजपा नहीं है, न बाबरी मस्जिद एक्शन कमेटी, मेरी चिंता सुप्रीम कोर्ट का मान है, सुप्रीम कोर्ट का सम्मान है। भाजपा, कांग्रेस, सपा, बसपा आते जाते रहेंगे, सुप्रीम कोर्ट की संस्था तो रहेगी ना। पूरे देश में शाहबानो पर क्या ड्रामा हुआ था मैंने देखा था। 24 घंटे में राजीव गांधी ने 360 डिग्री का टर्न ले लिया था, 360 डिग्री। अरे मोहम्मद खान जैसे लोग इस्तीफा देने को बाध्य हो गए, तब भी समझ नहीं आया। इसका मतलब आपको ना ये रंग वाला समझ आया ना वो रंग, इसका मतलब ये भी निकल सकता है कि आपको केवल अपना ही रंग चाहिए सुप्रीम कोर्ट से, तभी मानोगे उसकी बात, नहीं तो कहोगे कोर्ट बिक गया। ये रास्ते ठीक नहीं है, ये रास्ते मंजूर नहीं होने चाहिए। और दूसरी सबसे बड़ी आपत्ति जो हिंदुस्तान के मन को चुभती है, बाबर के साथ लीगेसी नहीं जोड़ी जा सकती, कतई नहीं जोड़ी जानी चाहिए। मैं हिंदुस्तान के असंख्य मुस्लिम भाइयों को हृदय से प्रणाम करता हूं, इसीलिए उन्होंने कभी बाबर के साथ अपनी लीगेसी नहीं जोड़ी।
जिन्होंने मुसलमानों के नाम पर सियासत करनी चाहिए, उन्होंने ही बाबर के फ़ोटो को अपने घर में लगाया, बाकी किसी ने नहीं लगाया। उन्होंने बाबर के मंत्र का जाप किया। कौन है बाबर? ठीक कह रहे थे रजा भाई, बाबर का तो इतिहास बाबरनामा में मौजूद है। बता दीजिए कितने जन कल्याणकारी काम किए थे। बादशाह हिंद था, बाबरनामा प्रामाणिक ग्रंथ है, बता दीजिए। बाबर के नाम का ताबीज डालकर जो लोग हिंदुस्तान में घूमना चाहते हैं उनके लिए हिंदुस्तान में कोई जगह नहीं होनी चाहिए। मैंने नाम गिना दिए, रसखान है, कबीर है, क्या दिक्कत है? कबीर आइकॉन नहीं हो सकते जिनका सम्मान हिंदू मुसलमान दोनों करते हैं हृदय से, जिनकी समाधि भी है, दरगाह भी है, उसकी चर्चा नहीं करोगे कभी किसी कमेटी में, रसखान की नहीं करोगे, हमारी आपकी पीढ़ी के अब्दुल एपीजे कलाम साहब की चर्चा नहीं करेंगे, अशफाकुल्ला खान की चर्चा नहीं करेंगे, वीर अब्दुल हमीद की चर्चा नहीं करोगे। ये बाबर बाबर क्या है? बाबर को खोजोगे टार्च लेके, बोले बाबर आओ बाबर आओ बाबर आओ, ये तरीका ठीक नहीं। बाबर की संतान तो यहाँ कोई नहीं। बाबर से बहुत सालों पहले हिंदुस्तान में इस्लाम था, बाबर के साथ इस्लाम आया क्या? और एक मौलिक बात कह के मैं बात समाप्त कर दूँगा। जिन लोगों को कालखंड का ज्ञान है वो लोग मेरी इस बात से हमेशा सहमत रहे, वही इस पटल पर रखता हूँ।
जी।
इस्लाम जब धरती पर आया, वो कालखंड इतिहास में है, उससे पुरानी कोई भी चीज तो इस्लाम से प्रभावित नहीं मानी जा सकती। और, और जो धर्म थे वो कब धरती पर आए उसका भी अनुमान है। क्रिश्चियनिटी कब आई अनुमान है, यहूदी कब आए अनुमान है, सिखिज्म कब आया दुनिया में अनुमान है, और हिंदू बौद्ध कब आए 2600 साल, 2600 साल तो बौद्ध धर्म को हो गए। मुझे नहीं पता कितने लोगों को इसकी जानकारी होगी। 2600 साल इस्लाम से 1000 साल पहले। और जब वो आए, मैं एक गणित सिद्ध करके बात खत्म कर दूँगा। बौद्ध धर्म को 2600 साल हो गए महात्मा बुद्ध के महापरिनिर्वाण को, भगवान बुद्ध के। भगवान बुद्ध के समय में वैदिक धर्म के साथ टकराव हुआ बौद्ध का, बौद्ध धर्म का, एक नई धारा बही। इसका मतलब टकराव तब हुआ होगा जब उस वक्त हिंदुत्व तो चरम पर होगा, पूरा देश हिंदू होगा, यानी 2600 साल पहले की स्थिति। और चरम पर आने में भी हजार दो हजार साल लगते हैं किसी मजहब को, यानी मोटे तौर पर मानो तो 4000 से 5000 वर्ष का तो सीधा सीधा गणित बैठता है 5000 वर्ष।
जी।
उससे पहले कोई धर्म था क्या? नहीं ना। क्रिश्चियनिटी भी नहीं थी, बौद्ध भी नहीं थे, इस्लाम भी नहीं था, बता दी, जैन नहीं थे, कौन सा धर्म था? तो जो कुछ बना वो किसी को तोड़कर ही बना ना, क्योंकि उससे पहले तो वहां कुछ था ही नहीं ऐसा। जितना समय इस्लाम को हुआ धरती पर आए हुए, उससे पुरानी कोई मस्जिद तो नहीं हो सकती ना। वो तो बड़ी सीधी बात है ना, नहीं हो सकती ना। कोई बौद्ध स्तूप नहीं हो सकता 2600 साल से पुराना। और अगर कोई दावा करेगा तो मैं उसको मेंटल केस बताऊंगा। फिर जब 2600 साल पहले बुद्धि जन्मे
जी।
तो उससे पुराना बौद्ध विहार तो नहीं हो सकता। जो बौद्ध विहार होगा उसके बाद का ही होगा। पहले गुरु होंगे फिर न चेले होंगे, कि चेले पहले गुरु बाद में। इसलिए मैं निवेदन करता हूं, इतिहास से अच्छी चीजें लीजिए, खराब चीजें मत लीजिए। बाबर के चक्कर में मत रहिए।
जी।
अच्छी भव्य मस्जिद बनाइए। आज सुन्नी सेंट्रल वक्फ बोर्ड के रजा भाई लोगों से मेरी बात हुई, I am happy. उन्होंने कहा कि भाईजान यहां एक मस्जिद भी बनाएंगे, एक कल्चरल सेंटर बनाएंगे, एक हॉस्पिटल बनाएंगे। मैंने कहा बिल्कुल बनाओ, मैं आऊंगा। अयोध्या तो कोरोना के चक्कर में नहीं जा पाया, लेकिन वहां भी आऊं, वहां आऊंगा। बनाओ, अच्छी बात है, इलाज हो गरीब आदमी का, अच्छा है। लाइब्रेरी बनाएंगे, एक, एक लाइब्रेरी बनाएंगे, लोग आएंगे पढ़ेंगे, क्या समस्या है? उस अच्छे काम को आप खराब करना चाहते हैं एक बोर्ड लगाकर। ऐसी हरकतें मत करिए। ये देश हिंदू का भी है, मुसलमान का भी है। जितना हिंदू का उतना ही मुसलमान का। जब इस्लाम बाहर से आया होगा तब आया होगा।
जी।
अब अब हिंदुत्व और इस्लाम भारत के रगों से पृथक नहीं किया जा सकता ना।
समुद्र में इतनी नदियाँ आती हैं, एक बार समुद्र में आ गई तो फिर पहचान नहीं सकते कौन गंगा है, कौन गोदावरी है, कौन कावेरी है। वैसे ही सिख है, वैसे ही क्रिश्चियन है, वैसे ही मुस्लिम है, हिंदू है, सब लोग भारत के समुद्र में समा गए, इसलिए भारत के हैं। उस भाव के साथ चलिए तो देश में अमन रहेगी, शांति रहेगी, तो तरक्की होगी, क्योंकि तरक्की तभी होगी, रोटी रोजगार तभी होगा। मैं शादाब जैसे नौजवान पीढ़ी के भारत के युवाओं से कहूंगा, तरक्की होगी तभी होगी, रोटी रोजगार तभी सुनिश्चित होगा जब सामाजिक तौर पर सद्भाव रहेगा देश में।